वाहे गुरू, वाहे गुरू किसे भी चीह दी जाता कम जाड तक नहीं जान दे जाता कापानो दी पशान नहीं हुंदी ओनों तक बहुता ग्यान नी कहन नुदा पर रोजी कौंकार सत नाम रोजी कहने अजे विचार करनी हैं के सब तों पहलना ता ये देखना पी गुर्णान के दे माराईनों स्रिस्टी ते आउन दी लोड क्यों पही क्यों के परज़ा जड़ी सी और सारी ऐसी होगी कि एक दूझे नुदाना लुटना खोना आंग खिंजना इज्जत नाम दी कुई चीज नहीं है अज बड़ा ही हाल सी ये हुन तुर्या जा रहे हा कामा सो कलमल होई मेदनी अर दास करे लिवलाए अकाल पुर्ख दे चरना जो बेंती कीती तरती ने कि अकेर्ट कान बहुत होगे ने मेरे ते बड़ा पार सेंदी हां पर सेहा नहीं जानदा मैं चल ली हैं मैं डूब चल ली हैं निगर चलो और साथ तल टोवा मैं चलनी हैं थले लो अकाल पुर्ख माराज ने तीर्ज देता है सो उस वक्त तीर्ज दे के महाराज ने कलमल होई मेदनी अरदास करे लिव लाए सच्चा सुनया कन दे तीरिक देवै सहज सुबाए तीर्ज दे ने महाराज कोई नी तीर्ज रख सारे जणे अकठे होके गए सी ये हैं जिनने देवते ने महाराज ने कहा सी तर्ती दे नाम जपाओ साड़ा एक एन लगए काड़ जगदा महाराज अईनी कमाईया अईनी तपस्या हो दी असी हो दे बराबर कोई भी नी पहुंच सकदा है सारे ने हथ खड़े कर देते क्या ब्रह्मा बिश्नु मेश क्या तेती करोड़ देवता क्या देविया इनन सब ने हथ खड़े करते भी साड़े बैस कुछ नहीं का क्योंके कड़ जगदी तपस्या सारे ने जगदे ऐसा तो तो फिर नाराइन अकाल पुर्ख वाही क्रू कहें लगे चलो फिर असी आप आँ दे हाँ आप नाराइन कला तार जग में परवरे और नरंग कार आकार जोत जग मंडल करे हो तानगुर नानक देव शेह माराई ने अवतार तार के सारे संसार नो सिद्धे मारग ते लाया संसार नो तार देया साथ गुर नानक दे मारा सचे पाश्या सिद्धा नार चर्चा होई क्योंके ओ तो सिद्धा लोक का दी बड़ी मिशूरी सी संसार दे अंदर सो गुरू नानक दे माला सच्चे पाथ्षा दजड़ा अवतार है अकाल पुर्ख आप वाहे गुरू ने अवतार तारया है हुन अवतारां दे ज़िगनती हुंदी है वो छे परकार दे अवतार मन्ने ने एक हुंदने अंसा अवतार जिमें राजे खास किसम दे पगती बाड़े पिर्थू, मन्नू, रगू, दली, बादक राजे होएने ये परमेशर दी अंस विच्वी हों देने सारी परजा नू यहों पाड़ देने जिमें परजा बच्चे हों दी है ते आप उनना दुख सहार देने परमेशर दी अंस विच्वी राजे होके बढ़ना अंसा अवतार अवेशा अवतार, जिड़े हंदे ने इन विच बाद विच शक्ती पर वेश कर दी है फेर आँदे ने कलह अवतार, जिनन दे विच कहाजा विच चودा कलाने, कहाजा विच सोडा कलाने ये अवतार हों दे दे फिर हों देने नित अवतार जिमें संत महात्मा ने ये नित अवतार कहा हों देने फिर हों देने नित अवतार जिमें किसे खास कम नो करके अलोब हो जाना जिमें हरनाक्स दुस्त हर मारिया प्रहलात पराया फिर अलोब हो गए उन्ना की कम कर देने फिर चले जान देने बाप से फिर एक ने पूरनवतार पूरनवतार जेड़े ने उजमें रामचंदर जी क्रिशन जी आदक होए ने पर गुर्णानक देव जी जेड़े ने उजमें कहिए के एच छेया नाड़ों ही बखरे ने गुर्णानक देव जी महराज महराज ने वे बाणी दे अंदर बचन कीता ना सोलह कलह संपूर्ण फले आनत कला होई ठाक और चड़े बे अंत शक्तियां दे समेट गुर्णानक देव जी ने इस तर्थी दे आके चर्ण पाए आते तर्थी दे उते चर्ण पेंदीन तर्थी ठर गई शानत हो गई तकाव मिल गया स्रिष्टी नो तारना परारा मकीता गुर्णानक देव जी ने अवतारा नो देख्या जान दा लौकक प्रमान वैदक प्रमाना द्वारा सो एसे प्रकार अवतार दे निशानी जी देखी जान दे शक्ति करके व्यक्ति करके प्रग्या करके प्रग्या नाम बुद्धी दा है फिरो दे करताबते आयू ये पांच चीज़ना करके अवतारा नो प्रख्या जान दा है ये सारी चीज़ां दी व्याक्या नाड़ नाड़ होवेगी एकको देन वेचे सारी व्याक्या नी हुंदी शक्ती व्यक्ती प्रग्या करतब ते आयू ये चीज़ां नाड़ नाड़ जल दियां जान दियां ने एस परकार गुर्नान करफे महराज सरिश्टी दिए आज आये नहीं सद्गुर्नान करफे महराज दू गुरु अंगज देव जी बबा लेना जी दे रूम बज对 सी तै सिद्ध आये शरी करतार पुर्शाब और आवी तो परले पासे एजो सिद्ध आके गुरु अंगत देव महारा इन्हों सब तो पहला जो मिले कहन लगे तो आड़ा मूल मंतर गुर मंतर ता सारासी पोचलेया बीज मंतर भी पोचलेया हो ना तो आड़ा माडा मंतर केड़ा क्यों कि जदों कोई तर्मन नवा चले ना तो उन्हों प्रशन बड़े-खड़े कर देने सारे जाने है हर एक तर्म बिच असपी साठे विच आ माड़ा मंतर है तो आड़ेच माड़ा मंतर केड़ा तक गुरु अंगत दे महाराज बाबा लेना जीने रूप बिच जाके फिर मत्था टेक क्या माराज ये सिद्ध ये पुश्देने के माड़ा मंतर तो अड़ा केड़ा है गुर्णान के देव जी कहने लगे पुर्खा अपना माड़ा मंतर जेड़ा हो जवजी साहब है पावडियां दी तर्तीव गुरु अंगत देव जी कुड़न लवाई महाराज जीने पावडियां दी तर्तीव लाके सलोक समेत सत्गुरु माराणे स्री जवजी साहब दा पाठ बक्षिश कीता पानु सो जदो माराज सचे पाश्य कहन लगे कि असी सुमेर पर बत्ते गए सिद्धा ने नाड़ चर्चा कीती ता जड़े सिद्धा ने सानु प्रशन कीते प्रशनां दे विच जड़ा सिद्धा ने बचन कीता सी कि ए जड़ा तुसी कहने हो कि एक उवंग कार ये उवंग जड़ा होया असल विच बेद्धान दे विच तुसी इन्हों एक उवंग कार क्यों कहन दे हो कि ए तुसी नमीर इतीच ला देती है एका लाता आगे कार ला देती उपर उवंग काफी नहीं है ता गुरु नानक दे मारा सचे पाश्य कहन लगे ये जड़ा ओवंग है ना ये तृदा रूप है चाहे कई अखर संगतनों अउखे भी लगण चाहे तो अनूं कई चीजा ऐशियां भी लगण ये नहीं समझ तो बाहर भी हो जानिया पर समा पाके सम्झ लग जानिया पर ये अभी इनी जानकर होनी अपने लिए बड़ी जुरूरी है क्योंके तो स्था स्था की ऐर जो स्था कून सतो को मयारा चाहरो हरना पहरा ये तिन अख्रा तो बड़िया है कि और है अध़aire ऑख्यार थे ऐकार जरह पर और तो मकार ये जिड़ा अकार है ये रजोगुणी है ये ब्रह्मा दा बाचक है ये जिड़ा अकार है ये सतोगुणी होन करके बिशनु दा बाचक है ये जिड़ा मकार है ये तमगुणी होन करके शिवजी दा बाचक है कि यह तो एद्थ न अर्थ होगे तो अड़े ओंग दे लेवे परमेशर ल्याओ किती है कि सारे चुप हो गए महारा कें दसो परमेशर दा नाम किते है देचे ओंग ता तुसी कही जानने हो ए ओंग दे अर्थ ता तेन बढ़ंगे होन ओंग परमेशर दा कितों नौ ले आओंगे यह तो तेन चीज़ां खड़ियां हो गए महारा केहन लगे साथ मत्तावार्या ने नौन अर्थ करके त्रेहित परकारदा बिबाद खड़ा किता हुआ है